बरोदा विधानसभा उपचुनाव अपने आखिरी दौर में पहुँच चुका है। हलके की फिजा पूरी तरह चुनावी है। पहलवान बाजी मारेगा, कांग्रेस का भालू जीत का स्वाद चखेगा या फिर इनेलो के जोगेंद्र मलिक विजय परचम लहराएँगे। हर तरफ इसकी ही चर्चा है। कमल और पंजे की लड़ाई में चश्मे ने रोमांच बढ़ा दिया है। भाजपा, जजपा, कांग्रेस के दिग्गजों के साथ ही इनेलो की तरफ से पूर्व सीएम ओम प्रकाश चौटाला ने खुद प्रचार की कमान संभाली हुई है। वह अपने राज्य में हुए कामों की दुहाई जनता को दे रहे हैं। भाजपा गठबंधन सहयोगी जजपा के साथ मिलकर अब तक उनके लिए बंजर रही बरोदा की धरती पर कमल का फूल खिलाना चाह रही है। जींद उपचुनाव में भी भाजपा ने मनोहर लाल सरकार के पहले कार्यकाल में बावन साल में पहली बार कमल खिलाया था। अब पार्टी बरोदा को भी भगवा रंग में रंगना चाह रही है, जबकि कांग्रेस ने इस सीट को अपने कब्जे में रखने के लिए पूरा जोर लगाया हुआ है। हुड्डा पिता पुत्र के अलावा अन्य कांग्रेस दिग्गज भी दिन रात प्रचार में डटे हैं। इनेलो ओपी चौटाला के दम पर करिश्माई प्रदर्शन की आस लगाए हुए है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा कि बरोदा उपचुनाव में जात पात का कोई मुद्दा नहीं है। भाजपा जजपा गठबंधन की सरकार विकास के मुद्दे पर यह चुनाव लड़ रही है। बरोदा में एक दिन में उन्होंने पाँच जनसभा की हैं, जिनमें गठबंधन को खासा समर्थन मिला है। सीएम ने दावा किया कि चार माह के दौरान बरोदा विधानसभा क्षेत्र में एक सौ पैंसठ करोड़ रुपए के विकास कार्य करवाए गए हैं। इसके अलावा सरकार ने जो वायदे किए हैं उन पर 11 नवंबर के बाद से कार्य किया जाएगा। सीएम का कहना है कि इस चुनाव में बरोदा की जनता नया इतिहास लिखेगी। यह चुनाव विकास बनाम भ्रामक प्रचार का है। कांग्रेस ने हमेशा बरोदा की अनदेखी की है, भाजपा ने हलके की सुध ली है। उन्हें पूरा विश्वास है कि जनता विकास को चुनेगी। भाजपा, जजपा, कांग्रेस और इनेलो के दिग्गज चुनावी दंगल में लगातार डटे हुए हैं और आखिरी दौर में जीत के लिए जोर आजमाइश बढ़ी गई। वहीं बरोदा के चुनावी रण में पहली बार उतरे डिप्टी सीएम के निशाने पर रहे पूर्व सीएम भूपेंद्र हुड्डा और दीपेंद्र हुड्डा। डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला ने कहा कि प्रदेश की जनता को लूटने वाले आज खुद को जनता का हितैषी बता रहे हैं। प्रदेश को हुड्डा की सरकार में लूटा गया और रॉबर्ट वाड्रा जैसे बाहरी लोगों से लुटवाया भी गया। पूर्व सीएम भूपेंद्र हुड्डा व उनके बेटे सांसद दीपेंद्र हुड्डा एक साल से बरोदा में आए भी नहीं थे। आज वह उपचुनाव में वोट के लिए गली गली घूम रहे हैं। जब कभी बरोदा के विकास की बात आई तो वह कभी बरोदा के नहीं हुए। डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला ने बरोदा हलके के विभिन्न गांवों में जनसभाओं के दौरान यह बात कही। दुष्यंत चौटाला ने कहा कि भाजपा जजपा गठबंधन सरकार ने अपने हक एक साल के कार्यकाल में प्रदेश के कई बड़े बदलाव किए। बड़ौदा में दो कॉलेज और यूनिवर्सिटी की घोषणा के अलावा सड़कों के निर्माण कार्य के लिए करीब 35 करोड़ रुपए, ग्राम पंचायतों के विकास के लिए करीब 43 करोड़ रुपए के कार्य कराए हैं। दुष्यंत चौटाला ने सवाल उठाया कि क्या हुड्डा ने इससे आधा भी बड़ौदा को दिया है? उन्होंने कहा कि पहलवान योगेश्वर दत्त ने देश व विदेश में हरियाणा का नाम रोशन किया है। वह अपनी पहचान के कारण क्षेत्र के विकास के लिए राष्ट्रपति प्रधानमंत्री तक जा सकते हैं, जबकि कांग्रेस उम्मीदवार केवल हुड्डा तक रह जाएगा। वहीं बरोदा हलके के 20 गांवों को संवेदनशील मानते हुए वहां मतदान के दौरान पैरामिलिट्री फोर्स तैनात की जाएगी। इसके अलावा भी सुरक्षा को लेकर के कड़े प्रबंध किए गए हैं। वहीं उपचुनाव में 544 मतदाताओं को पोस्टल बैलेट पेपर जारी करने के लिए पांच टीमें गठित की गई थी, जिनमें से दो सौ चौरासी मतदाता पोस्टल बैलेट का इस्तेमाल हो चुका है। पोस्टल बैलेट की सुविधा 80 या इससे अधिक आयु वर्ग वालों के लिए दिव्यांग मतदाताओं व कोरोना पॉजिटिव मतदाताओं को दी गई थी। डीसी श्यामलाल पुनिया ने कहा कि हलके में उपचुनाव के लिए 280 बूथ बनाए गए हैं, सभी की वेब कास्टिंग की जाएगी। एक महिला मतदान केंद्र राजकीय उच्च महाविद्यालय आहुलाना में बनाया है, वहीं पांच आदर्श मतदान केंद्र बनाए हैं जो राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय चिड़ाना, राजकीय कन्या विद्यालय बुटाना कुंडू, माध्यमिक विद्यालय बड़ौदा मोर, शहीद सुखबीर सिंह राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय रूखी, लाला मूलचंद जैन राष्ट्रीय वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय सिकंदरपुर माजरा में होंगे। एसपी जसनदीप रंधावा ने बताया कि बरोदा उपचुनाव शांतिपूर्वक संपन्न कराना है, इसके लिए।